भारतिय स्वतंतरता संग्राम से जुड़ी एक रोचक और रोमांचक कहानी इस प्रकार है। और समर्पन देश के निर्माण में क्रांतिकारी बदलाव ला सकते हैं। ये कहानी है भगत सिंह की एक ऐसे योध्धा की जिन्होंने अपने जीवन की बाली चड़ाई देश की स्वतंतरता के लिए दी। भगत सिंह, राजगड के एक छोटे से गाव से हमेशा लोकमान्य बाल, गंगाधर तिलक और महात्मा गांधी की विचारधारा से प्रभावित रहे थे। उनकी धैरे और अदम में संघर्ष की कहानी देश के इतिहास में अग्यात महानतम कहानियों में से एक है। उनका युवा वस्था से ही देश भक्ती और स्वतंतरता के प्रति उत्साह था। उनकी आँखों में स्वतंतरता के लिए लड़ने का जजबा था जो कभी नहीं थमा। उन्होंने गांधी जी के नेत्रत्तु में अंग्रेजों के खिलाफ सत्याग्रह में भाग लिया और देश के उत्थान के लिए संघर्ष किया। समय के साथ भगत सिंह का आत्म विश्वास और प्रतिबधता और भी मजबूत हुआ। उन्होंने अपने साथी राजगुरू, सुकदेव और चंदरशेखर आजाद के साथ मिलकर हिंदू-मुसलिम एकता को बढ़ावा दिया और आजादी के लिए संघर्ष किया। इतिहास की एक अद्वितिय रात में भगत सिंह, सुकदेव और राजगुरू ने एक अंधेरी गली में अंग्रेजों की गाड़ी को धमाके से उड़ा दिया। ये हर भारतिये के दिल में नया जोश और साहस भर देता है। इस संघर्ष के बावजूद भगत सिंह और उनके साथ ही आज भी हमारे दिलों में जीते हैं और उनके बलिदान को हमेशा याद रखा जाएगा। भारतिय स्वतंतरता संग्राम की इस रोमांचक कहानी ने देशवासियों को स्वतंतरता के लिए समर्पित होने के लिए प्रेरित किया और एक स्वतंतर भारत के सपने को साकार किया। यह कहानी हमें याद दिलाती है कि आजादी की लड़ाई में किसी भी ख्षण में देश भक्ती, साहस और समर्पन की कीमत क्या होती है इसके अलावा ये हमें यह भी याद दिलाती है कि आत्मबल, अनुशासन और विश्वास से हम आदर्श समाज की और अग्रसर हो सकते हैं